इस वीडियो में हम लोग कंपेयर करने जा रहे हैं Phil heath का 2013 का वर्जन और kai greene का 2012 का mr olympia, जिसमें कि वो थर्ड आए थे, और करंट mr olympia 2024 के samson dauda। तो इन तीनों ही एथलीट्स के हम लोग कंपैरिजन करने जा रहे हैं। तो ऑलमोस्ट इन तीनों ही एथलीट्स का प्राइम था, बेस्ट physique पे थे, तो मज़ा आएगा कंपैरिजन में। मेक श्योर ये वीडियो पूरी ज़रूर देखना। तो फ्रंट डबल बाइसेप्स की बात करते हैं। तो इस पोज़ में अगर Phil heath की बात करोगे तो उनके क्वाड्स बहुत ज़्यादा कंडीशनड है, आप देखेंगे कहीं ना कहीं लैट्स की विड्थ जो है फ्रंट से इतनी अच्छी नहीं लगती है, बड़ी नहीं लगती है, बट अगर आप आर्म्स देखोगे तो आर्म्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगती है, क्वाड्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगते हैं और आर्म्स, शोल्डर, क्वाड्स इस पोज़ को अच्छा बनाते हैं और मिड सेक्शन ठीक है, बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं kai greene को, उनके भी क्वाड्स में काफ़ी अच्छी कंडीशनिंग हमको देखने को मिलती है। मिड सेक्शन बेटर है Phil heath से, आर्म्स भी बेटर है, बट आर्म्स स्टिल मैं कहूँगा कि Phil heath की बेस्ट आर्म्स अभी इस पोज़ में लग रही हैं। सेरेटस इंटीरियर अच्छा है kai greene का और ओवरऑल पोज़ काफ़ी अच्छा लग रहा है, वेस्ट ठीक लग रही है। और samson dauda की बात करें तो एस्थेटिक लग रहे हैं बिल्कुल, वेस्ट बहुत पतली है, क्वाड्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, कंडीशनड है और बैक की विड्थ भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल मेरे को ये ज़्यादा अच्छा पोज लग रहा है kai greene का, because की बहुत अच्छी सिमेट्री नज़र आ रही है यहाँ से। वेस्ट अच्छा है, क्वाड्स अच्छे हैं, we taper अच्छा है, आर्म्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। और सेकंड पे रखूँगा मैं samson dauda को, अगेन एस्थेटिक्स के करके। मिड सेक्शन अच्छा है, वैक्यूम अच्छा डाल रहे हैं, लैट्स काफ़ी अच्छे निकल के आ रहे हैं, अच्छा खासा साइज़ आपको क्वाड्स में देखने को मिलता है, कंडीशनिंग में देखने को मिलता है। और यार एक इस कंपैरिजन में पहले बता देता हूँ कि लाइटिंग का बहुत बड़ा रीज़न होता है, उस टाइम की लाइटिंग और इस टाइम की लाइटिंग में बहुत फ़र्क है। तो कहीं ना कहीं जो एथलीट्स है कंपैरिजन में अभी रिसेंट लाइट्स ज़्यादा बेटर हो गई हैं तो शार्प ज़्यादा दिख सकती हैं, बट अकॉर्डिंग टू फुटेज ही हम लोग कंपैरिजन करेंगे। तो थर्ड पे मैं इस पोज़ में Phil heath को रखता हूँ।
फ्रंट लैट स्प्रेड की बात कर लेते हैं। तो इस पोज़ में हम देखते हैं Phil heath बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहे हैं। तो जैसे कि मैंने कहा है कि यार फुटेज का भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है, तो फुटेज के करके ही हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं। तो इस फुटेज में तो आपको Phil heath बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की कंडीशनिंग में आपको दिखने वाले हैं और वहीं kai greene भी बहुत ज़्यादा हार्ड है। स्टिल मैं हार्डनेस पे Phil heath को ऊपर रखूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहे हैं। और kai greene का भी अच्छा खासा साइज़ है। अगर we taper की बात करोगे ज़्यादा बेटर आपको we taper kai greene का दिखने वाला है। क्वाड्स भी बहुत ज़्यादा ह्यूज हैं, कंडीशनिंग ज़्यादा बेटर मैं कहूँगा कि Phil heath की है क्वाड्स में भी। और samson dauda की बात करते हैं तो मिड सेक्शन इंप्रेसिव नहीं है, जैसा कि हमको पता है, इंप्रूव कर रहे हैं, बेटर हुए हैं लास्ट टू ईयर से, बट स्टिल और भी इंप्रूव करने की ज़रूरत है। We taper काफ़ी अच्छा है और physique में क्वाड्स बहुत अच्छे लग रहे हैं samson dauda के। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशनिंग मैं शोल्डर्स, आर्म्स, क्वाड्स, चेस्ट की कंडीशनिंग के बेसिस पे ये पोज मैं Phil heath को दूंगा। सेकंड पे रखूँगा मैं kai greene को और थर्ड पे आएंगे samson dauda.
एनी साइड चेस्ट की बात करते हैं तो यार इस पोज में देख सकते हैं Phil heath को क्या नेक्स्ट लेवल की कंडीशनिंग नज़र आ रही है आपको। Mid section, oblique section, shoulder arms, chest, forearms, glutes, hamstrings, मतलब कोई कमी आपको नज़र आएगी नहीं Phil heath की इस पोज में। और kai greene भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है अपने क्वाड्स की तरफ से, ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग्स, गट का इशू आता है इसमें, कहीं ना कहीं बाहर आते हैं, बट आप शोल्डर ट्राइसेप्स देखोगे, चेस्ट की स्टाइरेशंस देखोगे, आपको नेक्स्ट लेवल का दिखने वाला है। और वहीं साथ में आप देखते हैं samson dauda को, जो कहीं ना कहीं कंडीशनड है, बहुत बड़ा साइज़ है, बट कंडीशनिंग में जो साथ वाले दो एथलीट हैं Phil heath और kai greene, उनका सच में कोई मुकाबला नहीं है इस पोज में। तो Phil heath और kai greene की दोनों की ही कंडीशनिंग में कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही परफेक्ट लग रहे हैं, बट मिड सेक्शन के अकॉर्डिंग ये मैं Phil heath को दूंगा because mid section बहुत ज़्यादा शार्प है। और सेकंड पे यस हम लोग रखेंगे kai greene को और थर्ड पे रखेंगे हम लोग samson dauda को।
तो भाई अब बात करते हैं बैक लैट स्प्रेड की। तो यस कंडीशनिंग वाइज दोनों ही kai greene और Phil heath दोनों ही बहुत ज़्यादा हार्ड हैं और samson dauda का भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव पोज है। आप मिड बैक देख सकते हैं आप, ट्रैप्स वाला साइड क्या तगड़ा लग रहा है और बहुत ज़्यादा ह्यूज लग रहे हैं। We taper width की बात करेंगे तो विड्थ में दोनों को ही हरा देंगे kai greene और Phil heath को, बट कंडीशनिंग जो कि बहुत की है तो इसमें भी यार हम लोग जो ये पोज़ है वो Phil heath को ही देंगे because उसका रीज़न है इनके ग्लूट्स, ग्लूट्स बहुत ज़्यादा स्टाइरेटेड हैं, हैमस्ट्रिंग्स बहुत ज़्यादा कंडीशनड हैं और कहीं ना कहीं काफ्स के मार्क्स कर सकते हैं। वहीं इस पोज़ में अगर आप kai greene को देखते हो तो काफ़ी अच्छा आपको we taper नज़र आता है, बैक काफ़ी नीचे तक है, ग्लूट्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, हैमस्ट्रिंग्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बट कहीं ना कहीं ग्लूट्स ज़्यादा कंडीशन मेरे को Phil heath के नज़र आ रहे हैं और बाकी physique में कोई कमी नहीं है। और एक डाउनफॉल, एक दिक्कत जो आ रही है Phil heath की physique में, काफ्स हमको अच्छे नहीं नज़र आ रहे। वही kai greene के काफ्स बहुत ज़्यादा कंडीशनड है, हैमस्ट्रिंग्स बहुत ज़्यादा कंडीशनड है, ग्लूट्स की कंडीशनिंग कहीं ना कहीं अफेक्ट है। और बैक की बात करें तो यार डेंसिटी बैक की ना Phil heath की बहुत ज़्यादा है, तो ये कुछ रीज़न है जिसकी वजह से मैं ये पोस्ट Phil heath को दे रहा हूँ। और सेकंड पे ये ऑफ कोर्स kai greene रहेंगे और थर्ड पे रहेंगे samson dauda। उसका रीज़न ये है इनके ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग्स बहुत तगड़े हैं, काफ्स भी अच्छे हैं, बट ग्लूट्स में कंडीशनिंग लैक कर रहे हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट पोज की तरफ। तो भाई बैक डबल बाइसेप्स की बात करते हैं तो इस पोज़ में आप देखेंगे Phil heath को, मतलब कि ये पोज़ तो बिल्कुल अनबिलीवेबल लगता है इनका। बिल्कुल लेग्स वाला सेक्शन आप देखोगे तो इतना इंप्रेसिव है, we taper देखोगे इतना अच्छा we taper निकल कर आता है। और वहीं kai greene को देखोगे, kai greene की बैक में डेंसिटी देखो, डेप्थ देखो मसल्स में, अब बहुत ज़्यादा अच्छा है। प्रॉपर we taper की बात करें, we size बहुत ज़्यादा कम है Phil heath का as compare to Kai Greene. Glutes hamstrings अच्छे हैं kai greene के, बट वहीं ग्लूट्स में ज़्यादा कंडीशनिंग Phil heath की है। अगेन मैं ये Phil heath को ही दूंगा। उसका रीज़न ये है कि वेस्ट बहुत छोटा है और वेस्ट के नीचे का सेक्शन देखोगे ग्लूट्स हैमस्ट्रिंग्स वो बिल्कुल अनरियल बना रहा है इस पोज को। और
Kai greene कोई भी बॉडी बिल्डर होगा उसको हरा देंगे इस पोज़ में, बट इस बार मैं अगेन ये पोज़ Phil heath को ही दूँगा। सेकंड पे kai greene रहेंगे। samson dauda का अगेन बैक का वी टेपर की बात करोगे तो जो वेस्ट से शोल्डर का रेशियो है वो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। इवन की Phil heath और kai greene दोनों को हरा रहे हैं, बट ग्लूट्स हैमस्ट्रिंग्स वाला साइड अगेन जैसा कि मैंने बताया है कि Phil heath अनबीटेबल हो जाते हैं इस पोज़ में, तो थर्ड पे samson dauda ही रहने वाले हैं। ओवरऑल साइज़ की बात करोगे तो साइज़ काफ़ी बड़ा है samson dauda का।
एप्स विद थाइस की बात करते हैं तो ये पोज़ कहीं ना कहीं Phil heath का फ़ोटो में अच्छा नहीं लग रहा है और रियल में भी हमने देखा है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाते हैं प्रॉपर एप्स और मिड सेक्शन छोटा लगता है और लैट्स भी बहुत ज़्यादा छोटे लगते हैं इनमें इस पोज़ में। और वहीं आप kai greene को देखते हो, kai greene बहुत ज़्यादा हार्ड लगते हैं इस पोज़ में, उनके क्वाड्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगते हैं और सेरेटस इंटीरियर देख सकते हो, ऑब्लिक्स देख सकते हो, मिड सेक्शन में अच्छा खासा डेंसिटी आपको देखने को मिलता है। और samson dauda की बात करें तो सबसे इम्प्रूव्ड पोज़ की बात करूँगा, लास्ट टू ईयर से सबसे ज़्यादा इम्प्रूव्ड आए हैं इस बार इस पोज़ में। क्वाड्स तो हमने देखे, कंडीशनिंग मिड सेक्शन डेप्थ देखोगे आप ऐप्स में तो बहुत इंप्रेसिव लगेंगे, तो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करके आए हैं, बट स्टिल kai greene ज़्यादा बेटर हैं बिकॉज उनके ज़्यादा स्टायरेशन क्वाड्स में देखने को मिलते हैं। तो ये पोज़ जाएगा kai greene को, सेकंड में ये samson dauda को दूंगा और थर्ड देंगे हम लोग ये Phil heath को। मोस्ट मस्कुलर की बात करते हैं तो Phil heath अगेन बहुत ज़्यादा हार्ड नज़र आ रहे हैं, क्वाड्स मिड सेक्शन सारा कुछ बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल कंडीशनिंग है। samson dauda भी कंडीशनड है और kai greene भी बहुत ज़्यादा कंडीशनिंग होल्ड कर रहे हैं।
तो इस पोज़ में कहीं ना कहीं Phil heath के शोल्डर आर्म्स आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ह्यूज लगते हैं आर्म्स। मिड सेक्शन इस पोज़ में काफ़ी अच्छा लगता है, कॉन्ट्रैक्टेड दिखते हैं हमको एप्स और क्वाड्स तो हमको पता ही है। तो एक और दिक्कत है इस पोज़ में कि कहीं ना कहीं ना जो एक्सपोजर है इस पिक्चर में कम है और वहीं kai greene और samson dauda की पिक्चर में एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है। बट अगर इस पर थोड़ा सा एक्सपोजर डाल देते हैं, अभी मैं दिखाता हूँ आपको, तो थोड़ा सा ही एक्सपोजर ऐड करने से आप देख सकते हो किस लेवल की कंडीशन लग रही है। तो एक्सपोजर वही मैंने कहा कि फ़ोटोज़ का थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, तो मैंने रॉ फोटोज़ डाली, एडिट नहीं करी, तो अभी ये एडिटेड देख सकते हो Phil heath का वर्जन टॉप क्लास है। तो एक्सपोजर भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो अगेन ये पोज भी मैं Phil heath को दूंगा। सेकेंडली kai greene यार ऑफकोर्स उनका क्वाड्स बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है, अलग स्टाइलेशंस दिखती हैं आपको, मिड सेक्शन अच्छा है, चेस्ट अच्छा है, लेकिन अब Phil heath की तरफ नज़र डालते हो तो यार वो तो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल लगेंगे ना। राउंडनेस देखोगे शोल्डर्स की, आर्म्स क्या अनरियल से लग रहे हैं, क्वाड्स मतलब कि नेक्स्ट लेवल physique हमको देखने को मिल रही है। तो फर्स्ट फिल रहेंगे, सेकंड रहेंगे kai greene और थर्ड रहेंगे samson dauda. Because of the overall conditioning, conditioning बहुत ज़्यादा मैटर करती है, उसी में कहीं ना कहीं फिल जीतते हैं ये सारा कंपैरिजन।